हेलो फ्रेंड्स तो स्वाधत है आप सभी लोगों का मेरे फ्राइड मोनी चैनल पर तो आज की रसिपी में हम बनाने जा रहे हैं बर्गर बन जो बिना बर्गर एंड बिना फ्राइ के बनाएंगे तो बर्गर के लिए सबसे पहले हम आलू के टिक के बनाएंगे जिसके लिए मैंने यहाँ पर एक बॉइल आलू लिया है जिसको अच्छे से मैश करेंगे अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं क्या हो तो फटा फट से इसको लाइक कर लो मैंने इसको अच्छे से मैश कर लिया है इसमें टिश्ट के अकॉर्डिंग मसाले आड़ कर लिएंगे जैसे कि आदे स्पून लाल मिश पाउडर आदे स्पून इसमें हल्दी पाउडर लिएंगे और आदे स्पून मैंनी इसमें नमक एड़ किया है आदे स्पून मैंनी इसमें चाट मसाला एड़ किया है सबी को अच्छी तरहीकी से मिक्स कर लेंगे चाट मसाली से इसका फ्लिवर बहुत अच्छा आता है तो बिल्कुल भी स्कृिप मत कीजेगा फिर्स में हरा धनिया एड़ करेंगे और इसको एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे तो हमारे बरगर के लिए आलू के टिक्की का श्टफिंग अच्छे से तयार हो गई इसको साइड में रख देंगे यहाँ पर हमें एक बाउल में लेंगे एक कप बेजन इसमें एड़ करेंगे आदा स्पून हल्दी पाउडर आदा स्पून लालमिश पाउडर एड़ करेंगे आदा स्पून गरम मसाला एड़ करेंगे और आदा स्पून मैंने इसमें नमक एड़ किया है मसाले आप अपनी ही साप से एड़ करेंगे फिर इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी आड़ करेंगे और इसको अच्छी तरीकी से मिक्स कर लींगे याद रखिए हमें पानी को थोड़ा थोड़ा करके आड़ करना है वनना ये पतला हो जाएगा अच्छी से इसको मिक्स करेंगे फिर इसमें मैंने आदा स्पून मीठा सोडा एट किया है इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यहाँ पर बैसन अच्छे से मिक्स हो गया है इसको साइड में रख लेंगे यहाँ हमने दो ब्रैड ली है फिर यहाँ पर चोटी सी कटोरी लेंगे और इसको अच्छे से इसमें कट कर लेंगे इसी तरीके से सेकेंड वाली ब्रैड को भी कट करेंगे एंड मुझे एक सेम कमेंट बहुत आता है कि आप जब यह सब बनाते हो तो आप खुद भी इंजोई करते हो यह बस आपकी फैमली ही इंजोई करती है तो मैं आपको आपकी जानकारी के लिए बता दू कि यह सब बना बना कर में इतना ज़्यादा धक जाती हूँ कि उसके बाद मुझे खाने का विल्कुल भी मन नहीं होता लेकिन फिर भी मैं एक दो पाइक टिश्ट कर लेती हूँ कि एंड उसके बाद हम यहाँ पर प्याश का सिलाइस एड़ करेंगे फिर हम तेमेटो का सिलाइस एड़ करेंगे एंड उसके बाद हम इसमें पनीर का सिलाइस एड़ करेंगे और उसके बाद हम इसमें ब्रैड एड़ करेंगे ऐसे ही सेम हमें सेकिंड का टोरी में भी रख लेंगे फिर हम इनको 10-15 मिनिट के लिए लो फ्लेम पर अच्छे से स्टीम करेंगे तो यह अच्छे से स्टीम हो गई है हम इनको अच्छे से निकाल लेंगे फिर हम इसको चाकू की साइटा से हलका हलका से इनकी साइटों में चाकू अच्छे से लगा लेंगे जिससे कि यह बहुत इसली निकल जाती है इन्हें निकालने में बिल्कुल भी परिशानी नहीं होती है चापको से अच्छे से साइट से हम निकालेंगे तो इनको पहले अच्छे से ठंडा कर लेंगे मैंने इसको गरम ही निकाला थो यह बहुत जादा गरम हो रही थी तो आप लोग इसको अच्छे से ठंडा कर लो, इसके बाद इनको निकालो, बहुत इसली निकल जाती है तो देखो मैंने इनको अच्छे से निकाल लिया है, फिर हम इनको अच्छे से कट कर लेंगे मैंने यहाँ पर इसके दो पीस किये हैं आप लोग यहाँ पर इसके चार पीस भी कर सकते हैं तो लेज़ए भई हमारा बर्गर बन-बन कर तईयार हो चुका है आप लोग बार यह ट्राइ करके जरूर देखना आप लोग भी बाहर के बर्गर बन तो छोड़ी दोगे तो इसको टेमेटो केचप के साथ इंचॉय करेंगे फटापट से रेसिपी को फोलो करो और ट्राइ करो चैनल को सब्सक्राइब करो बाप